हेलो फ्रेंज आपका स्वागत है आपका प्यार सा चैनल नोकरी एलाड पर आज के वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे एक इंपोर्टेंट टोपिक जो की आपके हैं न्यू एडिकेशन पोलिशी 2020 जो 2020 में न्यू एडिकेशन पोलिशी आई थी उसके बारे में हम लोग जैसे कि ग्रूप डी एक्जाम सफिस्टेट गॉप्मेंट उनमें जरूरी कोश्चन पूछे जाएंगे और हम लोग फिप्टी कोश्चन डिसकस करेंगे जो कि इन्हीं में से कोई ना कोई एक पोश्चन आ जाएगा आपके एक्जाम से और वीडियो स्टार्ट करने के पह वाट परसेंटेज ओफ जीडिपी विल बी इस्पेंट बाइड गॉप्मेंट इन्यू एडिकेशन पोलिशे टूरी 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 इसमें कितनी परसेंट ओफ जीडिपी गॉप्मेंट ऑफ इंडिया इस्पेंड करेंगे टोटल शिक्स परसेंट आपकी जिडिपी की न्यू एडिकेशन पोलिशी पर स्पैंड होगे कॉच्चन नम्बर टू कुप फेड काशनी पोलिशी 2020 जो 2020 में न्यू एडिकेशन पोलिशी आते उसे किन्होंने प्रिपेर किया था इन में से तो दा करेक्ट एंसर इज बी कस्टूरी रंगन सिमिटी जो है उन्होंने प्रिपेर के थे न्यूएटिकेशन पोलिशी 2020 उसमें 10 प्लस टू एडुकेशन की पैटन क्या है न्यूएट एंसर इज ए 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 यह आपकी न्यूएटन है जैसे कि 1,2,5 फिर 5 से 8 फिर 8 से फिर 12 से अबका 11 से 15 14 इन दी न्यूएट एडुकेशन पोलिशी 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 वाट स्टेज इस एजाइन टू नंबर 5 जो नंबर 5 इसमें कौन से स्टेज एसाइन किया गया है न्यूएट एडुकेशन पोलिशी में तो दा करेक्ट एंसर इज बी फाउंडेशन इस्टेज इसको आप इसको फाउंडेशन इस्टेज कहा जाता है फाइब को नेक्स्क्स्ट कोश्ट्यन वाट नेम है यह गीवेन तो हुमें रिषओं डेवलोप्मेंड ओंच को फोन सा नाया नाम दिआ गया है जो दा कर्रेक्ट एंसर इस बीए एडुकेशनल मिनिस्ट्री जो एडुकेशनल मिनिस्ट्री है उसे नाम दिया गया है न्यूमें रिसोर्स डेबलोप्मेंट मिनिस्ट्री को नया नाम भी इंपोर्टेंट है आपके लिए जो आपकी एडुकेशन पॉलेशी के इसाब से इचला से आपकी एडुकेशन ऑन कोलिक एड वोकेशनल ट्रेनिंग जाएगी new question in higher education which course has been eliminated जो higher education है उसमें से कौन सा इन में से कोर्स है जो कि आपकी eliminate किया गया है पीएज डी है एमे या एम्फिल है so the correct answer is D आपकी एम्फिल इसको eliminate किया गया है कुछिन नाबर एट इन नियू एडिकेशन पॉलेशी 2020 वाट इस दे मिनिमम् क्लास ओफ इस्टुडेंट्स विट इस मदर टंग जो नियू एडिकेशन पॉलेशी उसमें कौन सी कम से कम क्लास है जिसमें कि आपकी मदर टंग सिखाया जाना चाहिए सब्सक्राइब क्लास फाइब क्लास फाइब क्लास फाइब क्लास फाइब तक जो भी जितने भी स्टुडेंट है उनको अपने मदर टंग उनके जरूर सिखाना पर एगा नियू एडिकेशन पॉलेशी 2020 के हिसाब से है फर हाव मेनी य एर यह न नियू एर्ट कोशे है एग से जिए ऊधितां से चांव आ decorations सो सतार और करेक्ट हैंसर चषारीज ओुड तटटरेशीं थे बास के बास में नियू एडिकेशन पॉलीशी थे चांच व Sm question number 10 for whom national assessment center will be made national assessment center किनके लिए में से बनाया गया है so the correct answer is b children या national assessment center children के लिए बनाया गया है who is the present educational ministry of India जो अगर पूछे जाएंगे तो इसमें एक ज़रूरी पूछे जाएंगे कि प्रेजन में education ministry इंडिया के कौन है so the correct answer is दी रमेश पॉरियल question number 12 for school education who will prepare the national curriculum framework national curriculum framework school education के लिए इन में से कौन सा इंस्टिट्ट गया है जो कि आपका प्रिपेर करेगा जो कि आपकी national curriculum framework को प्रिपेर करेगे question number 13 what is academic bank of credit in NEP 2020 जो national education policy उसमें academic bank of credit क्या है इन में से so the correct answer is b digital score for higher education जो digital score for higher education है उसको ही कहा गया है academic bank of credit in national new development new education policy में question number 14 what is the current enrollment ratio of higher education जो higher education है उसमें इन में उसमें new education policy के हिसाब से enrollment current enrollment कितनी है so the correct answer is c 23.3 percent 26.3 percent आपकी current enrollment ratio है by which year universalization of education through gross enrollment ratio has been planned जो gross enrollment ratio है वह इन में से किन में प्लान किया गया कौन से year में so the correct answer is a 2030 2030 में आपका नेशन प्लान किया गया है तो आज के वीडियो में बस इतनी अगर आपको वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्काइब परेगा ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिक्सन आपको मिलते रहे थैंक यू फो वाचिंग वीडियो जोन नोकडी एलर्ट